Hi everyone, welcome to Exam IQ. Exam IQ की इस वीडियो में झारखंड सामान्य ज्ञान देखेंगे। तो झारखंड सामान्य ज्ञान के अंतर्गत झारखंड की पॉलिटी पढ़ेंगे, तो झारखंड की राज्य व्यवस्था, तो झारखंड पॉलिटी से बनने वाले कुछ महत्वपूर्ण एमसीक्यू देखेंगे जो आने वाले JSSC के सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो ये पार्ट टू है, तो चलिए शुरू करते हैं झारखंड की राज्य व्यवस्था। तो इस सेट का पहला सवाल है, तो विधानसभा के दो सत्रों के बीच कितने महीने से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? तो विधानसभा के दो सत्रों के बीच अधिकतम से अधिकतम छः महीना होना चाहिए, छः महीना से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, यानी कि दो विधानसभा के सत्र के बीच अधिकतम से अधिकतम छः महीना का गैप हो सकता है। यहाँ छः महीना से देखिए एक और सवाल लोड होता होगा, यानी कि कोई भी व्यक्ति विधानसभा का सदस्य या तो विधान परिषद का सदस्य ना होते हुए भी मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद का सदस्य बन सकता है, लेकिन उसके लिए छः महीना के अंदर कहीं से भी सदस्यता लेनी होगी। अगला सवाल है, विधानसभा अध्यक्ष अपना इस्तीफा किसे सौंपता है? तो विधानसभा का अध्यक्ष जो रहता है वो अपना इस्तीफा किसको सौंपता है? तो इसका सही आंसर है विधानसभा उपाध्यक्ष को। विधानसभा अध्यक्ष अपना इस्तीफा विधानसभा उपाध्यक्ष को सौंपता है और विधानसभा उपाध्यक्ष को इस्तीफा देना रहता है तो अपना इस्तीफा विधानसभा अध्यक्ष को सौंपता है, यानी कि अध्यक्ष उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष अध्यक्ष को। अगला सवाल देख लेते हैं, झारखंड के प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो झारखंड के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इंदर सिंह नामधारी। तो झारखंड के विधान झारखंड विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष इंदर सिंह नामधारी, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं, तो झारखंड उच्च न्यायालय देश का कौन सा कौन सा उच्च न्यायालय है? तो देश में वर्तमान में उच्च न्यायालयों की संख्या टोटल है पच्चीस, उनमें से झारखंड जो है इक्कीसवां उच्च न्यायालय है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं, आपको ये बताना है वर्तमान में झारखंड उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर आप कमेंट करके बताइएगा। तो वर्तमान टाइम में झारखंड हाईकोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? अगला सवाल देख लेते हैं, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? यानी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राष्ट्रपति। तो हाई उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? तो राज्य का सबसे बड़ा विधि अधिकारी कौन होता है? महाधिवक्ता। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महाधिवक्ता। आपको यहाँ कमेंट करके बताना है झारखंड के प्रथम महाधिवक्ता कौन थे, इसका आंसर देना है। अगला सवाल क्या है, राज्य लोक सेवा के अध्यक्ष लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा?
राज्यपाल, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को हटाने का पावर किसके पास है? अगर पावर की बात करें तो राष्ट्रपति इसको हटा सकते हैं, यानी कि नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा होता है। अगला सवाल देख लेते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को निलंबन करने का अधिकार किसे है? यानी कि कौन इसे हटा सकते हैं? यानी कि जो राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष रहेंगे उसको हटाने का अधिकार किसको है? तो राष्ट्रपति को है, लेकिन नियुक्ति राज्यपाल करते हैं। अगला सवाल देख लेते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को उसके पद से अधिकार किसे है? रिपीटेड सवाल है। अगला सवाल, झारखंड राज्य का प्रशासनिक मुख्यालय कहाँ है? तो झारखंड राज्य का प्रशासनिक मुख्यालय के बारे में पूछा गया है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए रांची में। तो झारखंड राज्य का प्रशासनिक मुख्यालय रांची में स्थित है। अगला सवाल देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का जनसंपर्क अधिकारी यानी पब्लिक रिलेशन ऑफिसर, इसे पीआरओ भी बोला जाता है, कौन होता है? तो राज्य सरकार का जनसंपर्क अधिकारी यानी पीआरओ कौन होता है? मुख्य सचिव, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और झारखंड के पहले मुख्य सचिव कौन थे? अगला सवाल देख लेते हैं, वर्तमान में राज्य राज्य में प्रमंडलों की संख्या कितनी है? तो राज्य में को कितने प्रमंडल में बांटा गया है? तो झारखंड राज्य को पांच प्रमंडल में बांटा गया है। तो पांच प्रमंडल कौन कौन है? उत्तरी छोटा नागपुर, दक्षिणी छोटा नागपुर, कोल्हान, पलामू और एक संथाल परगना। इनमें से पांच प्रमंडलों में सबसे नवनिर्मित प्रमंडल कौन है? कोल्हान प्रमंडल जो है सबसे नवनिर्मित प्रमंडल है, ये पूछा भी गया है। तो झारखंड में प्रमंडलों की संख्या पाँच। तो झारखंड राज्य में कितने जिले हैं? तो झारखंड राज्य में जिलों की संख्या टोटल चौबीस है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चौबीस। और झारखंड राज्य अलग होते हुए जिलों की संख्या कितनी थी? अठारह। जब झारखंड राज्य अलग हुआ था उस समय जिलों की संख्या अठारह थी, यानी कि राज्य निर्माण के बाद छः नए जिले बने हैं, तो वर्तमान में चौबीस जिले हैं। अगला सवाल देख लेते हैं, जब जिला का प्रमुख विभिन्न विभागों के बीच समन्वय के रूप में कार्य करता है तब उसे क्या कहा जाता है? तो जिला का जो प्रमुख होता है वो विभिन्न विभागों के बीच समन्वय के कार्य करता है, तब उसे क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उपायुक्त। अगला सवाल देख लेते हैं, जब जिला का प्रमुख राजस्व संग्राहक के रूप में कार्य करता है तो उसे क्या बोला जाता है? यानी कि जिला का प्रमुख प्रमुख राजस्व संग्राहक के रूप में कार्य करता है तो उसको क्या बोला जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कलेक्टर, यानी कि संग्रह यानी जमा करने वाला और कलेक्ट जमा करने वाला कलेक्टर बोला जाता है, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। जब जिला का प्रमुख जिले में कानून एवं व्यवस्था बनाए रखने का काम करता है तो उसे क्या बोला जाता है? यानी कि कानून व्यवस्था में यानी कि डंडा लेके चलेगा तो उसका क्या बोला जाएगा? तो वैसे तो कानून व्यवस्था नहीं बनेगा, उसके लिए डंडा चाहिए, तो जिला दंडाधिकारी, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा इसका।
अगला सवाल क्या है? तो राज्य का सर्वोच्च पुलिस अधिकारी होता है। तो राज्य का सर्वोच्च पुलिस अधिकारी क्या होता है? डीजीपी होता है, जो डीजीपी, तो राज्य का सर्वोच्च पुलिस अधिकारी डीजीपी होता है। अगला सवाल है, तो रांची नगर निगम की स्थापना कब हुई? तो रांची नगर निगम की स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनासी में। तो उन्नीस सौ उनासी में रांची नगर निगम की स्थापना हुई। अगला है, झारखंड पंचायती राज अधिनियम कब पारित हुआ? तो झारखंड पंचायती राज राज अधिनियम कब पारित हुआ? तो इसका सही आंसर है 2001 ईस्वी में। तो झारखंड राज्य पंचायती राज अधिनियम 2001 में पारित हुआ। अगला सवाल देख लेते हैं, ग्राम सभा की कार्यकारिणी समिति क्या कहलाती है? तो ग्राम सभा की कार्यकारिणी समिति जो होती है वो क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर है ग्राम पंचायत। तो ग्राम सभा की कार्यकारिणी समिति ग्राम पंचायत कहलाती है। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं, ये सवाल JSSC में कई बार पूछा गया है। तो कितनी जनसंख्या पर एक ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान है? तो कितना जनसंख्या पर ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान है? तो इसका सही आंसर है क्या? पाँच हजार की जनसंख्या पर ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान है। तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। लेकिन ग्राम पंचायत के एक सदस्य के, के चुनाव का प्रावधान कितनी जनसंख्या पर है? तो कितनी जनसंख्या पर ग्राम पंचायत के एक सदस्य के चुनाव का प्रावधान है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच सौ। पाँच सौ की जनसंख्या पर एक सदस्य और पाँच हजार की जनसंख्या पर ग्राम पंचायत का गठन। अगला सवाल देख लेते हैं, पंचायती राज व्यवस्था का केंद्रीय धुरी कौन है? तो पंचायती राज व्यवस्था का केंद्रीय धुरी क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जिला परिषद, ऑप्शन, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो पंचायत समिति की स्थापना किस स्तर पर होती है? तो पंचायत समिति की स्थापना ग्राम स्तर पर होती है, ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत होती है, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति की स्थापना होती है और जिला स्तर पे जिला परिषद की स्थापना होती है। अगला सवाल, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंचायत समिति की स्थापना प्रखंड स्तर पर होती है। तो ऑप्शन बी इसका सही है। अगला सवाल देख लेते हैं, तो पंचायत समिति का प्रमुख अधिकारी कौन होता है? तो पंचायत समिति का प्रमुख अधिकारी पूछा गया है। तो प्रमुख जो होता है पंचायत समिति का प्रमुख अधिकारी कहलाता है। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। अगला सवाल, पंचायत समिति के सदस्य होते हैं। तो पंचायत समिति के सदस्य कौन कौन होते हैं? पंचायत समिति के लिए निर्वाचित सदस्य, तो, तो वे सदस्य होंगे ही। इसके अलावा प्रखंड क्षेत्र के सभी निर्वाचित मुखिया और प्रखंड क्षेत्र से निर्वाचित सांसद एवं विधायक, यानी कि ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी पंचायत समिति के सदस्य होते हैं। अगला सवाल देख लेते हैं, भारत संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण है? यानी कि लोकसभा में जो है कौन से अनुच्छेद के तहत एसटी और एससी के लिए सीटों में आरक्षण है, चुनाव की सीटों में आरक्षण है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 330। तो अनुच्छेद 330 के तहत लोकसभा के चुनाव में एसटी और एससी प्रतिनिधियों का आरक्षण है, यानी कि उनके लिए सीट रिजर्व रहता है। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। तो लोकसभा में 330 के तहत रहता है, लेकिन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्य की विधानसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण किया गया है? अगर विधानसभा में बात करें तो कितने के तहत है? तो विधानसभा में 332 के तहत है और लोकसभा में 330 के तहत। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, राज्यसभा में आरक्षण की व्यवस्था नहीं है, सीटों के आरक्षण की व्यवस्था नहीं है राज्यसभा में। अगला सवाल देख लेते हैं। झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? तो झारखंड का राजकीय पुष्प पलाश है और भारत का राष्ट्र राष्ट्रीय फूल क्या है? कमल है। अगला सवाल देख क्या है, तो झारखंड का राजकीय वृक्ष क्या है? तो झारखंड का राजकीय वृक्ष की बात करें तो साल हो जाएगा, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। झारखंड का राजकीय पशु क्या है? तो हाथी झारखंड का राजकीय पशु है। झारखंड का राजकीय पक्षी क्या है? राजकीय पक्षी की बात करें तो क्या हो जाएगा झारखंड का राजकीय पक्षी? कोयल। कोयल झारखंड का राजकीय पक्षी है और भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? मोर। तो ये थे झारखंड पॉलिटिक्स से बनने वाले कुछ महत्वपूर्ण सवाल। अब आगे की इस वीडियो में और सवाल देखेंगे, तब तक जय हिंद।